हेलो गईस क्या हो गया है कि आप लोगों से बाल हाथ गुमा के नहीं डल रहा है तो गईस कोई घबराने वाली बात में आज जो वीडियो लाएँ ना मैं आपी लोगों के लिए आएँ कि कैसे हम लोग भटा बाल डालने से बच सकते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बताओंगा कि कैसे आप लोगों को बटा नहीं डालने हैं क्या चीज़े होती हैं जिसकी वज़े से बहुल चक्टिंग या फिर भटा कहला जाते ह यह आज मैं आपको दो का इसी घडियर बतांगा आपको लिखके दे दूँगा कि अगर इन दोनों ड्रल्स अगर आपकी बटा नहीं सही हुँ ना तो गाइस आप मुझे कमेंड बॉक्स में जरूर बताईएगा कि हुई है या नहीं हुई है गाइस जानता हूँ कि आप यही सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि चेकिंग होती क्या चीज़ है अगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आप पहले से मेरे साथ बने हुए तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस मुकाम तक पहुचा है और गाई अगर वीडियो पसंद आएगी ना तो भाई भाई की वीडियो ना बिना लाइक किये मत जाएगा क्योंकि इससे बहुत मोटिवेशन मिलता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो और साथ यसाथ कमेंड भी करते हूँ तो गाई सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि चुकि बहुत सारे भाईयों को यहीं नहीं पता होता कि बहुत सारे भाई घ्यान से सुनियेगा कि अगर आप जब बॉल डाल रहे हिए बॉल डालती हुए कि जब आप का हाथ ये पूरा खुल रहा है और at the time of delivery means जब आप बॉल को डाल रहे हैं कि मींज जब यहां से बॉल छोड़ रहे हैं तो यह आपकी जो elbow है गाईज यह बेंड नहीं हो नहीं है अगर यह elbow bend हो गया यहां पे कि मींज यहां तो हाथ खुला है लेकिन यहां पे आके बेंड हो यह तो वो चकिंग में नहीं आता हो बटा में नहीं आता सेकंड कंडिशन काईज क्या चीज होती है कि आपने यहां पे लोड किया और आपका हाथ यहां पे ब्लॉक था और यहां पे पूरा खुला तो वो भी एक तरह से चकिंग में आ जाती लेकिन वो बहुत rare cases में होते ह कि आपका जब आप एक बॉल डाल रहे हैं कि यहां पे आपका हाथ ब्लॉक था और पूरा उपर सिल गए यह बहुत rare cases में होती है तो यह हमेशा ध्यान रखेगा कि जभी भी आपका loading के time में आपका means आप लोड कर रहे हैं यहां से आपने इसको बॉल को यहां पे पूरा हा से देखेगा बहुत simple drill है और गाइस यह वाली जो drill में आपको बता रहा हूं यह आपकी pace बढ़ाने में भी help करेगा कैसे वो भी मैं इस वीडियो के last में बताऊंगा तो वीडियो को last तक जरूर देखेगा कि कैसे सिर्फ ना केवल आपका बट्टा इस दूर सो रहा है जब कि आपको यह drill आपकी ball speed बढ़ाने में भी काम करेगा किसी ने यह drill नहीं बताई होगी भली अगर करते भी होंगे तो गाइस फायदे नहीं पता होगा इसलिए बोल रहा हूं कि वीडियो को last तक देखेगा तो गाइस सबसे पहला drill आपको करना क्या चीज़ है बहुत simple से drill ह कि आपको इस position में खाड़ा होना है means सीदे position में आपको खड़ा ओना जैसे मैं खड़ाओं और आपका जोभी action है कि आप side on है या front आ में जो भी आपका action है means आपको ball को load करना है और जहां से जहाँ नखिएगा गईस जैसे मैं ये पाओं किये है यहीं कि यहीं आपको leg उछा जैसे मैं ये position में हूँू यहीं कि बहुत से अबाई क्या कर लेते हैं कि जब लेग उठा रहे हैं वो पाउँ प्रना आपको भालेगे बहें खोल लेंगे नहीं बाइट पाउची नहीं कूलना कहीं खुलना है यहां से आपने उठाया तो यहीं पर और उसके बाद आपको बस खाली यह चीज करनी है यह position आप मेरी देख लीजे कि आपको खड़े होना है load करनी है और यह चीज आपको करनी है guys ध्यान लखेगा कि पहले सर आपको सीधा नहीं रखना है आपको पूरा जो सर है वो उटने के पास लेके आना है जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा जो head है means मेरा जो head गिर रहा है वो बिल्कुल इस वाले leg की alignment में गिर रहा है कि बिल्कुल इसके ऊपर गिर रहा है तो आपको ball और ध्यान रखेगा guys ball आप हाथ में रखें या tennis ball रख लीजे चाहिए leather ball रख लीजे वो आपकी मर्जी है लेकिन ball हाथ में होना बहुत जरूरी है आपको simply ball पकड़नी है इस position में आना है gap कितना रखना है पैर में gap कितना रखना है जितने आपके shoulder की range है ना भाई उतना आपको gap ये रखना है gap ये रखना है load करनी है और release करनी है इस चीज़ के guys आपको दिन में से जादा से जादा 50, 100, 500, 1000 जितना जादा आप में strength होगी guys वो आपको करनी है और guys second drill इसी से मिलती जुलती है जब आपको लगबक लगबक guys मैं minimum 3 दिन आपको बता रहा हूँ कि तीन दिन आपको लगतार ये drill करनी ही करनी है उससे पहले इस second drill की तरफ देखना भी मत भाई वीडियो देख लो लेकिन करना बिलकुल नहीं है उसके बाद आपको करना क्या चीज़ है क्योंकि guys जब आप balling डालने के मीज़ जब आपकी जब full run up से ball डालेंगे तो उसमें क्या चीज़ होती है कि गर्तन ऐसे नीचे नहीं जाएगी उसमें सामने की तरफ देखना है इसके बाद guys आपको करना क्या चीज़ है same यही position में खड़े होना है लेकिन इस बार क्या करना है बहुत ध्यान से देखेगा कि आप इसी position में खड़े है same आपको अपने action लेना है लेकिन इस बारी में आपका जो face है वो सामने की तरफ रहेगा कैसे body bend होगी लेकिन face सामने रहेगा towards the batsman कैसे करना है load करेंगे और यह चीज़ आप करेंगे कि यह आपको match situation में ले जाएगी लेकिन तीन दिन आपको कम से कम तीन दिन लगबग लगबग 5000 बाल आपको भाई इसी चीज़ की करनी है कि यही करनी है 5000 बाल बोल रहा हूँ भाई 5000 बाल नंबर बहुत बड़ा है लेकिन अगर क्रिकेटर बनना है एक अच्छा बॉलर बनना है तो भाई करनी पड़ेगे क्योंकि बिना मैनत के कुछ नहीं होगा और गाईज अब रही सबसे important बात कि कैसे ही आपकी बॉल की pace बढ़ाएगा भाई जब लॉक हो रहा है ना पैर क्योंकि जब आपने अगर देखा होगा इसमें क्या चीज है कि मेरा पैर पूरा लॉक हो रहा है तो जब भाई पांच हजार बार इस चीज को को रहा है पांच हजार बार बोल रहा हूँ भाई तो बहुत बड़ा नंबर होता है तो ये चीज आपकी automatically lock होने शुरू हो जाएगी जो की medium pacers baller को बोला जाता है कि जिसकी knee lock बुमरा बहुत सारे baller है गाईज डेल स्टेन आप देख लीजे मिचल स्टार्क देख लीजे जॉर्फ और आर्चर देख लीजे गाईज सब की leg lock होती है तो गाईज इससे आपकी speed भी बड़ेगी तो महाँ पर भी आपका support चाहिए और भाई अगर वीडियो पसंद आई होगी न या कुछ भी सीखने को मिला है तो comment करके और like किये भी न मच जाएगा Thank you friends